नमो अरहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो उवज्जायाणं, नमो लोये सब साहुड़म। पंच परमेष्टि भगवंतों की आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनराज की। यहाँ हम सभी अपने जीवन में सुख की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। और नीति कहती है कि अगर आप कहीं गलत हैं, अगर आप कहीं गलत हैं तो उसको स्वीकारना सीखें। और आप कहीं सही हैं, लोग आपको नहीं स्वीकार रहे हैं तो इसको भी स्वीकारना सीखें। अगर आप गलत हैं तो उसको स्वीकारना सीखें कि आप गलत हैं, जितने हिस्से में गलत हैं। और कहीं आप सही हैं और लोग इसको नहीं स्वीकारते तो इस बात को भी स्वीकारना सीखें कि लोग मेरे सही होने पर भी मुझे नहीं स्वीकार रहे। वहाँ वहाँ अभिमान करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है। भैया, आप रावण हो कि राम हो, सोच लेना। नहीं, कैसे मान लूँ? अरे भैया, स्वीकारना सीखो। आप उस बात को चलते फिरते स्वीकारना सीखो। आज की नीति सुनना। अहंकार आपको अकेला करता है और माफ़ी आपको अकेला होने से बचाती है। जो आपके अंदर अहंकार आया ना, मैं मैं, तुम एक वचन में आए हो, अकेले हो। हम हम, तुम बहुवचन में आए हो, सबके साथ हो। जो आपके अंदर अहंकार है कि मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं ऐसा करता हूँ, ये तुम्हारा अहंकार है, अकेले रहोगे। और वहीं आप अगर झुक के चलते हो, माफ़ी मांग करके चलते हो, तो आप अकेले होने से बच सकते हो। अगर आप अहंकारी हैं तो अकेले होना ही पड़ेगा, क्योंकि अहंकार जब आपके अंदर आता है तो आप अकेले रह जाते हो, दूसरे को आप एक्सेप्ट नहीं कर पाते। ये बड़ी मेन बात है ईगोइस्टिक लोगों में कि वो दूसरे को फेस नहीं कर पाते कि कैसे मान ले, हम कैसे स्वीकार लें। नहीं, ईगोइस्टिक नहीं बनना चाहिए।
ईगोइस्टिक नहीं बनो, आप माफ़ी मांग करके चलो, झुक के चलो। इसलिए अहंकार दिखाकर किसी रिश्ते को तोड़ने की अपेक्षा से माफ़ी मांगकर रिश्ते निभाना ज़्यादा अच्छा है। क्यों रिश्ते तोड़े जाएँ अहंकार से? अरे आप निभाना भी तो सीख सकते हो। अगर आपके बड़े आपसे कह रहे हैं कि तुम्हारी ये गलती है, तुम्हारी ये गलती है, वहाँ गलती नहीं है, एक बार अपनी सफ़ाई ज़रूर देना कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा था, फिर भी आपको सही नहीं माना जा रहा है, जी। क्या बोलना? जी हाँ मेरी, ये मत बोलना मेरी गलती है, जी जी। क्यों? आप माफ़ी मांग के चलोगे रिश्ते तो निभेंगे। वो हम कह रहे हैं कि अगर सामने वाला अहंकारी भी हो तो भी रिश्ता तो निभेगा। अगर यहाँ आप जो रह रहे हो, दुनिया में रहना है तो थोड़ा सा तो झुक के चलना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं तो थोड़ा सा तो झुक के झुक के चलना पड़ेगा। अकड़ के चलोगे सो एक तूफान में पड़े मिलोगे, और झुक के चलोगे सो हमेशा मिलोगे, हमेशा मिलोगे। एक बार वायु में और सूर्य में युद्ध हो गया, झगड़ा हो गया परस्पर में। बोले मैं ताकतवर हूं, बोले मैं ताकतवर हूं। अब वो जो वायु थी वो अहंकारी थी, और जो सूर्य था वो थोड़ा झुक के चलता था। उसको पता था कि कैसे किसको क्या लेना है। तो उसने कहा पवन से कि पहला प्रयास तुम कर लो, ये व्यक्ति चल रहा है इसके कपड़े उतरवा दो, ये व्यक्ति चल रहा है कपड़े पहन के, इसके कपड़े उतरवाओ। तो पवन अच्छी तेज चली, इतनी तेज चली कि पेड़ भी उड़ जाए। वो तो वही चट्टान को लेके बैठ गया पकड़ के, तो उसके कपड़े नहीं फट पाए। सूर्य ने कहा हो गया तुम्हारा काम अहंकार से, अब देखो हम तुम्हें दिखाते हैं तपस्या से। सूर्य ने गर्मी बढ़ाई और गर्मी बढ़ाई और बढ़ाई, तीस का पचास डिग्री लेके गया। उस आदमी ने अपने धीरे धीरे उस आदमी ने अपने धीरे धीरे पूरे कपड़े उतार दिए। अहंकार हर वस्तु को प्राप्त करने का, हर समय अपने आप को सही सिद्ध करने का तरीका नहीं है। मैं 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 नहीं चलता, मैं मैं तो बकरी करती है। अहंकार से नहीं, सरलता से झुक करके। अगर आपके अंदर अहंकार नहीं है तो ये आप राम बन पाएँगे, नहीं तो रावण की श्रेणी में ही आएँगे। आप देखो, राम ने कभी अहंकार नहीं किया, रावण ने हमेशा अहंकार किया। और जिस जिसने रावण के साथ रावण की तरह अहंकार किया, उसका ही उसका भी विनाश ही हुआ है।
हुआ कि नहीं? राम ने ऐसा नहीं किया। राम हमेशा झुक के चले हैं। राम हमेशा झुक के चले हैं और अपन राम का नाम लेते हैं, महावीर स्वामी का नाम लेते हैं, लेकिन चाहते नहीं कभी कि हम राम और महावीर स्वामी बन जाएँ। आप चाहते हो तो आप अपना ईगो जो है वो बाहर करो, माइक में ईगो और ज़िंदगी में पता है आप लोगों को, माइक में ईगो और ज़िंदगी में ईगो आपकी आवाज़ को सुनने नहीं देता। जब माइक में ईगो आता है तो आपको अपनी आवाज़ सुनाई नहीं देती, और जब लाइफ में ईगो आता है तो आपको अपनी आवाज़ सुनाई नहीं देती। इसलिए ईगो और ईगो को कह देना go go ego go, go ego go. Ego से कहना जाओ, तुम्हारी मेरी ज़िंदगी में कोई ज़रूरत नहीं है। जिस जिसने अहंकार दिखाया है वो सब गए हैं, और जो जो झुक करके चले वो रही हैं। आपको रहना है कि जाना है? और अगर जाने के बाद भी रहना है तो काइंड हार्टेड तो होना पड़ेगा, आपको माफी मांग करके चलना पड़ेगा। माफी मांगने से मतलब झुक कर, थोड़ा झुक कर चलो, थोड़ा क्या बिगड़ जाएगा। जो अकड़ के चलते हो पीठ अकड़ पीठ अकड़ जाती है उनकी, फिर फिर डॉक्टर झुकाता है। समझना बात को। अगर आप चाहते हो कि आपका परिवार, आपका व्यवसाय, आपका ज्ञान, आपका तप, आपका शौर्य, आपका यश सब जीवित रहे, आपके सारे काम बनते आए, ईगोइस्टिक नहीं होना, अहंकारी नहीं होना, अहंकारी कभी मत होना। और जैसे ही अहंकार आए तो खुद से कहना, हे रावण ये तू क्या कर रहा है? तो फिर आप स्वयं बोलोगे कि हे रावण, तो आप तो चेतोगे ना, दूसरा बोलेगा तो आप झगड़ोगे। खुद ही खुद से कह देना कि हे रावण तू ये क्या कर रहा है? क्योंकि रावण की परिभाषा और अहंकार की परिभाषा बराबर है। इसलिए अगर आपको माफी मांगना आता है तो आपके पास अहंकार कभी नहीं आएगा, और अगर आपके पास अहंकार है तो आपको माफी मांगना कभी नहीं आएगा। एक जगह का घट, एक स्थान की घटना है। हम और सहज सागर जी दोनों यूँ ही बैठे थे, पाटे पर लिख रहे थे। जहाँ रुके थे एक सज्जन अपने बच्चों को लेकर के आए, इनके गांव के थे, लेकर के आए, लगभग पाँच साल पुरानी घटना है। लेकर के आए, उनके जुड़वा बच्चे हमारे पास बैठे।
और उन्होंने कहा, बेटा पैर दबाओ, महाराज जी हैं। जैन जैन व्यक्ति था, उसने कहा, बेटा पैर दबाओ, महाराज जी हैं। उसका बेटा बैठा रहा, आधा पौन घंटे बाद तो उसने हाथ जोड़े और एक घंटे तक बैठा रहा, उसने पैर नहीं छुए। बाहर निकल के क्या कहता है पता है? उनके पैर क्यों छू? छोटा बच्चा नहीं था, बीस साल का था। बोले उस, उन, उसके पैर क्यों छू? बोले ऐसा क्यों कह रहे बेटा? पापा अपने पास इतना बड़ा घर है सौ करोड़ का, अपने पास सब कुछ है, इसके पास क्या है? मतलब उसने पैसे को, धन को, वैभव को सब कुछ मान लिया, ये उसका अहंकार है। उसको पता नहीं है कि चक्रवर्ती का वैभव भी दिगंबर मुनि के सामने फीका है। तो अहंकार किस बात का? अहंकार किस बात का? अगर कोई बोले कि दिगंबर मुनि बहुत अहंकारी होते हैं, चौके में बैठे रहते हैं, पहले पूजा करवाते फिर आहार करते हैं, और पूजा नहीं करो तो लौट जाते हैं। अगर कोई बोले तो उसको कहना भैया अहंकार नहीं करते। वो बैठ करके बताते हैं कि देख तू दिन भर कमाता है और गालियाँ खा करके तू खाता है, दिगंबर मुनि बन जा, पूजा भी होगी, पेट पूजा भी होगी। ये बताने के लिए, अहंकार के लिए नहीं है। दिगंबर मुनि की कोई भी चर्या, कोई भी चर्चा अहंकार की नहीं होती। कभी भी दिगंबर मुनि के शब्द भी अहंकार वश नहीं होते। तो क्यों, क्यों ना अपन भी ऐसा करें? अहंकार से कहें bye bye, go ego go. और देखना जिस दिन अहंकार बाहर निकलता है उस दिन व्यक्ति स्वीकारता है। सत्य भी हो तो अहंकार में व्यक्ति नहीं स्वीकारता। आप उससे कहना, माना कि ये घर बन रहा है और आप कह रहे हो कि यहाँ बल्ब मत लगवाओ, आप यहाँ से तो लाइट आ ही रही है, आप इस तरफ लगा लो, यहाँ पर खिड़की नहीं है। और अहंकार में उसने बोल दिया नहीं यहीं लगेगी, सब वो अड़ जाएगा, यहीं लगेगी। फिर जब कुछ दिनों बाद मैटर ठंडा हो जाएगा फिर वो वहाँ एक और लगवा देगा। क्यों? समझ लेना अहंकारी है। अहंकारी हो तो अकेले रहोगे, सबके साथ हो मतलब आप अहंकारी नहीं हो। अगर आप अकेले हो तो समझ लेना, खुद से कहना हे रावण तू कैसा है, हे रावण तू कैसा है। अगर सरल हो तो खुद से कहना हे राम तू कैसा है।
या फिर थोड़ी और ट्रेंड चेंज करो, खुद से कहना, हे मित्र, तू रावण जैसा है। जब सरल परिणाम आए तो कहना, हे मित्र, तू राम जैसा है। अब आपके ऊपर है कैसा जीना है, कैसा रहना है। अहंकार के साथ जियोगे, अहंकार शब्द ही वजनदार है, नीचे ले जा रहा है। क्षमा सरल है, ऊपर ले जा रहा है। अहंकार नहीं करना, क्या करना है अपने को? रिश्ते निभाओ, माफी मांग कर। अहंकार में रिश्ते मत तोड़ो कि मेरी बात कट गई है तो कुछ भी किसी के लिए मत बोलो। सबके दिन एक से नहीं होते। जो बेर बीन खाते वो बेर बेर खाते हैं, जो बेर बेर खाते वो बेर बीन खाते हैं। अहंकार था, मेरे घर में इतना है तो वो बेर बेर खाते हैं, बार बार खाते थे। अब दिन बदल गए तो बेर बीन के खा रहे हैं। जो सरल स्वभावी था वो बेर बीन के खाता था, तो दिन बदल गया, वो बेर बेर यानी बार बार खाता है। अहंकार नहीं करे, ईगो नहीं, ईगो नहीं, आप सरल बने तो जीवन आपका विशेष होगा। शेष अपन आगे विचार करेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।